सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं पाठ 8, कविता करमवीर। कठिन शब्द विविध, पछताते, चांदनी, घबराते, चंचल, मदद। विविध मतलब तरह तरह के, पछताते पछताना, चांदनी चांद की रोशनी, घबराते घबराना, चंचल और मदद सहायता। देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं। काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। हो गए एक आज में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काम में वे ही मिले फूले फले। आज करना है जिसे करते उसे हैं आज ही, सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वहीं। मानते जी की हैं सुनते हैं सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। भूल कर भी दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। चिलचिलाती धूप को जो चांदनी दे वे बना, काम करने पर करे जो शेर का भी सामना। जो किसी जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके लिए जिनके है जी में यह ठना। कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं, कौन सी है गांठ जिसको खोल वे सकते नहीं। अर्थात देखकर बाधा विघ्न विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, मतलब किसी भी तरह की रुकावट को देखकर, कैसी भी तरह तरह की रुकावटें हों, अड़चने हों, उन्हें देखकर कभी भी करमवीर घबराते नहीं हैं। रह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं, और वो भाग्य के भरोसे नहीं रहते बल्कि भाग्य से आगे बढ़ते हैं। काम चाहे कितना भी कठिन हो लेकिन कभी भी उससे वो परेशान नहीं होते और भीड़ में करमवीर अलग ही नज़र आते हैं। हो गए एक आज में उनके बुरे दिन भी भले, उन्होंने इतनी मेहनत की कि उनके बुरे दिन भी भले दिनों में बदल गए। सब जगह सब काम में वे ही मिले फूले फले, और सबसे आगे करमवीर ही लोग ही दिखते हैं। आज करना है जिसे करते उसे है आज ही, जो काम उन्हें आज करना है उसे वो आज ही करते हैं और जो वो सोचते हैं उसे वो पूरा करके दिखाते हैं। मानते जी की हैं, वो अपने मन की मानते हैं लेकिन सबकी सुनते हैं। जो उन्हें कुछ भी बोलता है वो सुनते सबकी हैं लेकिन करते अपने मन की हैं और वो अपनी मदद इस दुनिया में अपने आप ही करते हैं। कभी भी वो भूल कर भी दूसरों का मुंह नहीं देखते कि कोई उनकी मदद करने आएगा, और ऐसा कोई काम नहीं है जिसे वे ना कर सकें।
चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना। चिलचिलाती धूप, बहुत गर्मी अगर है, धूप बहुत तेज है तो वो उसे भी चांदनी बना देते हैं, चाँद की रोशनी, चाँद की शीतलता में बदल देते हैं। काम पर पड़ने पर करे जो शेर का भी सामना, अगर उन्हें कोई ऐसा काम पड़ता है जिसमें उन्हें शेर का भी सामना करना पड़े तो वो वह भी कर देते हैं। और हंस हंस के लोहे का चना चबा लेते हैं। लोहे का चना चबाना मतलब कठिन परिश्रम करना। और ऐसा कुछ भी मुश्किल काम नहीं है जो उन्होंने मन में ठान लिया हो और वो उसे ना कर पाए। कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं, चाहे जितना मर्जी चल लें वो कभी नहीं थकते। और कोई ऐसा रहस्य, कौन सा ऐसा रहस्य है, कौन सी ऐसी गुत्थी है जिसको वो ना सुलझा सके। इस कविता के लेखक है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। धन्यवाद।